हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं किसी को कोई शक हो तो वो अभी भी यहां से जा सकता है दूआ करेंगे कि वो सही सलामन जा सके वरना बाद में किसी का यहां से जाना मुश्किली नहीं ना मुम्किन है कोई नहीं गया और यही तो हम चाते थे कोई न जाए अब शुरुआत होगी इस खतरनाक रात की आपके सामने मेरी असिस्टेंट एक बड़ा सा बॉक्स लेकर आएगी जिसमें आप सब लोग अपने मुबाइल फोन्स डाल देंगे किसी से किसी का कोई कॉन्टाक नहीं रहेगा आपको अवे पर कॉन्टाक नहीं लाएगा हमारी बात मानते रहना, अब आगे बात करते हैं, सब के सामने एक बॉक्स पड़ा हुआ है, अब हर आदमी अपने अपने बॉक्स को खोलेंगे, लिफाफे के उपर नाम लिखा हुआ है, और लिफाफे के अंदर उस आदमी का काम, याद रखना, कोई भी आदमी अपने काम के बारे में किसी को नहीं बताएगा, वरना अंजाम बहुत बुरा हो सकता है, अब आप सब लोग अपने कमरे में चाहिए, और चैसे ही घंटा बजे अपना काम शुरू कर देना, कुछ कड़बड है, मेरा इन्वलब ब्लैंक है, कुछ कड़बड नहीं है, रोहित, सब कुछ प्लैंग के मुताबिक हो रहा है, तुम्हे जो करना है, वो इस लिफाफे में नहीं है, अब अपने सामने देखो, एक लांप रखा हुआ है, उसकी तरफ बढ़ो, अब वो लांप अन होगा, सामने रखा हुआ बॉक्स खोलो, वो ही तुम्हारा मिशन है, यह तो गन है, बिल्कुल सही, यह गन है, उठाओ उसे, साइलेंसर लगाओ उस पर, ध्यान से, गन भरी हुई है, तुम्हें सिर्फ उसे चलाना है, रूम नंबर दो में जो है, उस पर, लेकिन, लेकिन का टाइम खतम हो चुका है, रोहित, और बीता हुआ टाइम कभी लोट कर नहीं आता, अब तो तुम्हें गोली चलानी पड़ेगी, वरना तुम पर गोलियां चलेंगी, समझ गए? कि मत अए हम झाल थसी वेली पाराइमी तुम्हें प्रण्काद। यह ...ार उन्लतों उल्द़ाईमी, भुम्हें तूम्हें शर चलाईमी, पह तो वाराऊिब थे def sniffलाश। ले भल … सल कि ब में पां सिर्टérence को उसा सहता गहारोगी। कर दो नहीं है अखिर तो नहीं जगा है नहीं जगा ना हरे कोई बात नहीं चलते हैं तोड़ा थोड़ा कुछ पीते हैं बिल्कुल बिल्कुल चले लेट गुछ गुछ कर दो फिल फ्री ओ वाव इसंट इस ब्यूटिफुल प्लेस वैसे एक बात बोलू जब गला थोड़ा गीला होगा तो यहां का रंग और जंग जाएगा वाँ मानव तुम्हें तो बस बहाना अची है ना पीने का एन्यवेस आप लोग बैठो मैं आप लोग कर द्रिंक बना क करता है कि आपने कोई गुना किया है यह क्या कह रही है आप कैसा गुना है अरे मैं तो मजाद कर रही हूं मैं तो शादी वाले गुना की बात कर रही थी तहीं आपने शादी वाले गुना तो नहीं कर लिया जी हाँ मेरी शादी हो गई है इन फैक मेरी वाइफ की हाई है य वुप गूट, तथ रीली कॉल जो एक बात बताओ दुए, हमारी जो प्यारी बीवी है इनने इक स्पेशल कॉलिटी है, इनने अपने हस्बेंड को छोड़के दुनिया का हर हस्बेंड बहुत प्यारा, क्यूट, सिंपल, सीधा साधा लगता है, और दुनिया की सारी बुराहियां अपने हस्बेंड में чर ý Reynolds आसा, शीर्स, शीर्स इ настênioदी यए अवाज कैसी बट्या हमे अच्ञ है, ये तो मिनाक्षी की Wrestling Returns लाइट भी चली गई, कुछ क्टा पन है अर शेण तो अट जी compressie की वाज घु से लखंट इह अवाज जारी नया कि मेनाक्षी 여러분וש!", मेनाक्षी दर्वाजा क्षोलो ! दर्वाजा क्षोलो!! कोई अवाज नहीं आजा क्या करें गाईज...? उत्ना दर्वाज तो फोजा चाहरेगा तू पीछ था पूलीज म३ म---- मेनाक्षी...... मेनाक्षी ज् кот कशआ ? मेनाक्षी मुमें! मानव, कहीं है उसी का हिस्सा तो नहीं है? मुझे भी बता. क्या हुआ है? Oh my god! इसे तु गोली लगी है? तू साथी? तू साथी? अरे इसे सच में गोली लगी है? अब क्या करें? तुम लो करें, मैं टॉक्टर को बढाता, पुलिस को बढाता. अरे, वो बॉक्स का आगया जिसमें अने मुबाइल फोन रखे थे? रिलाक्स, रिलाक्स. पून रुखने का नामी नहीं ले रहा है. अरे यह! तुम? तुम यह क्या करें? वो बॉक्स कहाँ पे जिसमें मुबाइल फोन रखे थे, जल्दी बता. वो बॉक्स? क्यों जहीं तुमें? मालू मैंने एक बर फोन दे दिया, तो फिर उसे हाद में लगा. अरे, बढ़ बढ़ा ना, पुद्कर बजाख लगे तुझे, यह दिनक्षी को गोली मार दी, और यह प्लान में था, गोली लग यह गोली, पुलिस को बहना पड़ेगा. गाइस वो डबबा भी नी दिखना जिसमें मुबाइल फोन रखे थे, तुझे मुझे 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 डॉक्तर को फोन करना है, मैं C.I.D. को फोन करना में कैसे करूँ? हमें बाहर जाकर किसी PCO से फोन करना पड़ेगा. दर्वासा तो लॉक्त है, ताला लगाए लगता है. जाना तो पड़ेगा. इसे काम करते हैं, तोड़ देते हैं. यस. थैंक गॉड यह लाइट तो आ गई. आई नहीं, लाइए. अंधेरे में कितनी मुश्किल जा फ्यूस्ट ही किया? सिर्फ में ही जानता हूँ. छोड़ो इसे. चलो हम तो जलके देखी में लाक्षी को क्या हुआ है? नहीं. क्यों? सोचना पड़ेगा. वहां जाना ठीक है या नहीं? कोई आद में नहीं दिख रहा है? कोई दुकान में नहीं दिख रहा है? चारे परेशानी एकसाथ या नहीं थी. हमारे मोबाल फोन पिकाया हुआ है. भाई, माई, कारी. रोको, रोको, रोको. müsste one politPol ऑचे सबस्ट एफ देञे प्लिस हमारी वड़त करो अरे क्या ंंै उप्लिस आमेशा लागा र ख़ए य्द्झ प्लिस हमारी मजब करो ऑफ्लिस क्या हुआ हमारा अ डोस बुरी तरह Communications' हमें CID वरेंद उन भॉन करना है प्लीज अपना फोन दो, तुम दोरे के पास फोन नहीं है? अरे हमारे पास फोन होता था, तुम्हे की रुकाते, प्लीज हमारी मलबद करो, बाते ही कमते रो, हमें अपना फोन दो, हमें से आडी को फोन कमें, प्लीज रुको, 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 मैं फोन करता हूँ अइडी को थोड़ा जल्दी, प्लीज, जल्दी करो अलो गाइस, गाइस मेने फोन करते हैं, अम्बलेंच आती होगी कोई फादा रही है मानव अब मिनाक्षी हमारे भीच नहीं रही को अगाइस, जिल्लोगण ने भी इस गटना को देखा है, वो यहां इस कमरे में रहेंगे, बाकी लोग बार जाएगे लेकिन गर से बार कोई निए जाएगा बीप्या, इनके नाम और अड्रेस वगरा सब नोट कर लो अबजी अबजी अबजीब तो आप तीनों ने सबसे पहले देगा था इसे तब ये इसी पोजिशन में थे? वो पेट केबल गिरी थी तुम थीनों पहले हाल में थे? तुम तो ये रोहित आचल और खुद के लिए गरिंग बना रहा था वामी तब ही हमने एक चीक सुनी सर दो गोली चलने के अवाज आई हम तिनों यहां भागते हुआ है और मेनाक्षी तो जब आप पहली बार ये दरवाजा तो तो मेनाक्षी के लावा यहां और कोई नहीं तर अभी जी मदने से पहले शायद इसने कुछ के लिखने क कोशिश किया बालों के फिचे छपावा था इसलिए ठीक से दिखाना पता नहीं चलना क्या लिख रहा है मेट क्या है बपढ़ने की कोशिश करतियो मेनाक्षी ने मरने से पहले पूनी के बार बें कुछ बताया किया? कि उसे किस ने मारा, क्यों मारा, या फिर कुछ हो लिया, नाम वगएरा? कुछ भी, बतानी सन, मैं तो तुरण निकल गया ता गर से आप लोगों को फोन करने के लिए तुम दोनों तुथे ने हापे मेनाक्षी के साथ? हा लेकिन उसने कुछ कहा नहीं मेनाक्षी ने कुछ कहा नहीं, उसने फ़र्ष पर लिख दिया उसे फ़र्ष पर लिखते वे तो देखा होगा तुम लोगों ने? ये बात बता ही नहीं है? मैं यहां इस रोम से कुछ देर के लिए बाहर गी थी पानी, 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 अचल प्लीज जाओ, पानी लेकर आओ पर यहां तो कहीं भी पानी नहीं है, मात्रूम ए किसी भी राद में पानी नहीं आ रहा है सब अभी उना था क्या? मेरे रूम में पानी है, मैं अभी लेकर आती हूँ, वेट मेनाक्षी उटो, यह लो पाने पियो मेनाक्षी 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 मुझे में वापस लोट कर रही तो, तो मेनाक्षी यहां केली थी रोहित भी नहीं था यहां इन फाक्ट रोहित तो मेरे आने के भी बाद आया अच्छा तो गए गाते तुम दोनों मेनाक्षी को इस हालात में छोड़के? मानव एंबूलेंस के लिए कॉल करने गया था सर जब आनचल पानी लेने गई तो मुझे इस दरवाजे से कोई अवाद सुनाई थी मुझे लगा मेनाक्षी का कातिल होगा तो सर मैं उसे बाहर देखने गया और जब मैं वापिस आया तो मेरी मेनाक्षी मुझे हमेशा के लिए छोड़के जा चुकी थी अगर खुनी इस दरवाजे से बाहर गया है कोई ना कोई सुरागत उसने जरूर छोड़ा होगा सच्चे करो दरवाजे को अबजीत इस मेनाक्षी ने मरने से पहले अबजीत के दो आलफबेट लखने कोशिश की थी के और ए के और ए सर इसका चाम अठलब हो सकता है शायद खुनी का नाम हो कम्रे का ये दरवाजा सीधे बाहर की तरफ खुल रहा है लगता है खुनी ने मेनाक्षी को मारा और इसी रास्ते अराम से निकल गया है तारीका, बड़ सेंपल्स ले लिए है ना लेब में जाके अंडरलाइस करोगा देखो शायद इस रास्ते जाके देखो कोई सुराग मिले? मैं यह देखता हू मुझे लगता है अभीजी इस शायद हुआ यू होगा के मिनाक्षी यू खड़ी होगी पुनी दर्वाजे पर आया इसने पलट का खुनी की तरफ देखा पुनी के हाथ में गन देखी और पलट कर भागने की कोशिच करने लगी लेकिन वो भाग पाती इस से पहले ही खुनी में उसकी पीठ में गोली दाव दे और यह देखो जहां से गोली बाहर मिकली है वहां पर यह थून के हलके हलके छीटे है जैसे किसी में इस्प्रे किया तर यहां देखो इतना सारा कूम यहां गोली लगी है अंदर कुनी को देखके मिनक्षी ने बातरूम की तरफ भागने की पोचिश की जिन उसके पहले ही खुनी ने गोली चला दी इसी लिए मिनक्षी बूखे बल गेरी पंकट सर सर अब बातरूम में उसके आसपास देखो गोलिया मिलती हैं कि सर खुनी ने गोली चलाई दरवाजे की तरफ से खुनी का नाम है के के ए इसका मतलम विनक्षी को इसी गन से बारा है आपका नाम? परेश परेश आप सर मेरा नाम सुनेरा है रोहित मानाओ आचल आप आप तीप्ती अनिल अनिल आप सर्मयप करन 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 नाम का पहला अक्षर क और दूसरा अ मिनाच्षी ने मरने से पहले फर्ष पे अपने खून से खूनी का नाम लिखने की कोशिश की थी उसने लिखा तक के और ए शायद तुम्हारा नाम लिखने की कोशिश की थी मिस्टा करन सर ऐसा कैसे हो सकता है सर सर मैं तो यह था भी नहीं और सर सिर्फ मैं ही नहीं हूँ जिसका नाम के और ए से शुरू होता है सर करिश्मा के नाम में भी तो के और ए आता है ना? करिश्मा? करिश्मा कॉन है? कहा है? क्या यार सब कुम्हें लगा के बैठी हुप से वाह आप ग्यापे खड़े हैं? मैं कब सबने कमरे में लेटी हुए हुआ पर जाके यार? तुमनों कुछे ढूनने क्यों नहीं आये? मैं लाश्मान के लेटी पड़ेती हैं सो वे गई थी यार कहा करते हो यार? आप परिश्मा आप लोग भी खेल रहे हैं क्या? हाँ? बताया क्यों नहीं तुम लोगो ने? जे नहीं हम लोग सी आइडी से हैं सी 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 आइडी? हाँ और अब चुप चाप खड़ी रहो जितना पूछा जाए उतना ही बोल क्या चल रही है? क्या बोल रही है? सर, ये गेम है कैसा गेम? सर, हम सब फ्रेंस है और हर महीन एक नहीं जगे जाके ये गेम खेलते है मढ़ के प्रेटेंड करते कि हम एक दूसर को नहीं जानते हाँ, सर और इस गेम में एक प्लेयर विक्टिम का रोल प्ले करता है जो के करिश्मा प्ले कर रही थी और हम सब निलके उसके खूनी को सबूतों के साथ ढूनने की कोशिश करते है सर इस गेम में पता नहीं होता है कि खूनी का किरदार गुनने बारा है वो तो अंत में पता चलता है जब केस सॉल वजाता है हाँ, सर चे, तो तो मैं बोली मारे गई थी हाँ, सर सर अचली मैं विक्टिम प्ले कर रही थी वो हम सब को इस गेम में एक प्रॉप मिलता है मुझे इस बार खून दिया गया था तुमारा खूनी कौन है तो वो मैं हूँ खूनी जोहित तुम यहां क्या कर जहो हाँ? अच्छा सर अच्छा सर इंस्ट्रक्शन के मुताबिक करिश्मा को गोली मारने के बाद उसके कमरे के सामने रखे अच्छा पॉट में मैं वो गंड़ दी अच्छा पंकट चेकर रज़ा कौन यह एं कौन यह एं और अच्छा कौन यह एं अच्छा हम दोने यह और्मेश करते मैं अपनी आवाज रेकॉर्ड करके इंसबको इंस्ट्रक्शन देता हूँ और पर सब पर नजर भी रखता हूँ नजर रखता हूँ कैसे सर सीचीटीवी कैमरा सर लेटीवी सीचीटीवी कैमरा रखता है मैं नहीं लगावाँ अच्छा दिव्या जरा फोटे चेक करो सर तुम लोगों को पता रहता है कि कौन कहां पे है क्या कर रहा है हम गेम के आड में तुम लोगो ने मेनाक्षी का खून कर दीग मैं थाखता है नहीं सर सर रोईत और मेनाक्षी मेरे बहुत अच्छे दोस्ते सर और मैं इन सब से इस गेम के लिए पांच-पांच हजार रोपे लेता हूँ फीज के तोर पर सर ये गेम था हमारी रोजी रोटी है सर बहला मैं इसको बरबात करूँगा सर सर अबर मैंने चेक कर लिया है मिनक्षी का खुन करके कमरे के दूसरे दर्वाजे से कोई भी आसानी से भाग सकता है सर ये गन मेली उस पॉर्ट में ये तो नकली है नकली है इसका मतलब ये कोई और गन थी जिससे मिनक्षी का खून किया गया है करन और करिश्मा सर सच बताओ क्या दुश्मनी थे तुमारी मिनक्षी के साथ अक़िए Francisco मेरी यह नहीं पर कैसी से कोई दुश्मनी नहीं तुमारी सर मेरी कोई दुश्मनी नही थी उसके साथ सा सर ये करिश्मा झूटबोल रही है असलियत तो यह है की इसके पर दुश्मा कभी बहनी ही नहीं Rohit और करिष्म झार दोस्रे से प्यार करतें थे और वर उना किस्या कईaneous साट वर रोहित जिन्दिगी में मिलाक्षी जिर साड़ी गरी यहीं थर वुपले मनाखशी थे मिली में 살 से अफ्लाहदीन यîne खरोँ लूंगी घॉदी साहिए हुआ आपर बताव दू. तुम अपने कम्रे से थोड़ी देर के लिए भी बहार निकली था? नहीं सा, मैं आपने, में रूम से बिलकुल भाहर निकली थी, सर. सुम मैं वेट करे थी मेरे रूम में कोई मुझे देखने के लिया है। मैं नहीं निकली थी, सर. तुमने करिशमा फे गूली कब चलाई था? सर करीब साडे नौ बजे साडे नौ और मिनाच्छी का खून वा करीब पूने दस बजे हर कम्रे में दो दर्वाजे हैं एक में दर्वाजा और उक फीछे की तरफ खुलने वाला पंदरा मिनट में तुम आसानी से मिनाच्छी का खून करके अपने कमरे में वापस आ सकती थी सर ये इल्जाम गलत है सर सर मैंने नहीं किया सर इतने रूम में थी सर जी-सी टीवी फुटेज में कुछ पदानी चला गलत इंजाम है या हकीकत अभी बता चल जाएगा तुर्वी पंकच पता करो कि करिश्मा के कमरे से मिनाच्छी के कमरे में आने जाने में कितना बख लगता है यह रहा करिश्मा का कमरा और अगर करिश्मा ने मिनाच्छी का खून किया है तो वो यहीं से बार गई होगी देखते हैं मिनाक्षी के कंड़ें में पॉश्टाइ तर कितना टाइन लगता है स्टोप और साट करता हूँ वान, टू इस तरफ देखो भाई, जादा होश्यारी अच्छी नहीं होती क्योंकि बाद में उतनी मुश्किल आती है इसलिए बेहतर होगा कि सच-सच बता दो कि किसने मिनाक्षी का खून किया है और क्यों किया है यह रह मिनाक्षी टा कमरा कितना टाम लगा? चे मिनिट चे मिनिट मतलब करिश्मा नहीं मिनाक्षी का खून किया है क्योंकि 15 मिट होए नहीं और 15 मिट में कोई भी यहां पे खून करके वापस करिश्मा के कम्रे में जा सकता है नहीं पंकच करिश्मा खूनी नहीं ऐसा क्यों सोच रही हो तुम क्योंकि यह दर्वाजा देखो यह बहार से नहीं कुलता है देखो मतलब पतलब करिश्मा यहां से मेनाक्षी के कमरे में जा ही नहीं सकते हैं करेक्ड, अगर में डोर से कोई आथ है, तो कोई नवी तो देखता है इकसेक्ले चलो, सर को बताते है एए! रुच्छा! कॉरेख! रुच्छा! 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 यह जो कूज रहो, फुच्छा बंद करो! अरे! सर! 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 क्या होँ सर? तुच्छा बंद करो यार, बताता हूँ प्रीज से चलो सच्छी? क्या होँ? सर रभ, बार मुझे एक गन दिखाए थी और जैसे मैं गन को उठाने के लिए आगे बढ़ा किसी ने भारी चीज से मुझे पर वार किया वही मैं बेहुष हो गया और जैसी होशाया देखता हूँ कि गन भाहा है नहीं खुने नहीं अमला किया होगा तुम पे और गन लेके भाग गया तुम लोगो क्या पता चला? सर करिश्मा खुनी नहीं हो सकती क्योंकि मिनाक्षी के कमरे के उस दर्वाजे से बाहर तो निकला जा सकता है लेकिन कोई अंदर नहीं आ सकता क्योंकि कमरा बाहर से नहीं खुलता इसका मतलब खुनी में इन दर्वाजे से अंदर गया है एक काम करो इन सब के बेयान लिए मगरा अलग अलग जब गोली चली थी तब तुब का थी सो हम मैं तो रूमनम्बर बं नमझ में थी करन और अनिल के साथ लिकिन करन पहले ही निकल गया था मैंडम mów मैं तो दिप्ति और करन के साथ ही था रूमनमर えक में लेकिन करन पहले चले गया था सर मैं तो कमरे में अनिल और दीपती के साथ ही था लेकिन तब ही मुझे कुछ पेट में कड़बढ़ हाट मैसस भी तो इसलिए मैं बातरूम चला गया लेकिन जैसे मैं ने वातरूम में गोली चलने की आबाद सुनी तो भाय खबरा आ गया और मैं तुरन सीधा भाग कर बाहर आ गया सर अचनक लाइट चले गई और मुझे कुछ सुनाई दिया मैं भागबग कर यहां पर आया फिर मीटरूम चला गया लाइट को ठीक करने सर मैं तो यहां थी ही नहीं मैं तो राशन का समान लेने मार्केट गयी थी और हां आते हुक मुझे अनल और मानव यह मिले थे वो आप हे लोगों को फोन करके वापस लोट रहे थे हां जब गोली चली थी तो मीटर नहीं थी सर इन लोगों के बायान के मुताबिक सब के परफेक्ट अलिवाइस है और सब एक दूसरी के आले बाय को कंफर्म भी करें प्रोहित आचल और मानव ने थे अनिल और दिपती रूम नंबर एक में करन बात्रूम गया था करिश्मा अपने रूम में डेड बॉड़ी के रोल में थी आण डेड आया numbers जब गोली चली थी तो तुम बात्रूम में तर आण अब ठीक है छुट बोल ना तम यहां भे किसी भी बातरूम में पानी नहीं है, क्यों आचल? हाँ, हाँ करन, पानी तो था ही नहीं. कहां थे तुम? जब खोली चली, कहां थे तुम? सर वो मुझे एक सट्टे वास को फोन करना था, सट्टा लगाने के लिए. इसलिए वो मॉबाइल फोन वाला डपा, उसे मैंने उठा कर स्टोर रूम के बगल वाले कमरे में ले गया, और वहा ताला तोड़कर फोन बाहर निकाला और उसे फोन किया. तो मैं क्या लगते रहे? तुम कहानी बनाओगी और हम लोग विश्वास कर रहेंगे? सर, मेरा यकीन कीज़े, सर, मैं कोई कहानिया नहीं सुना रहा हूँ. सर, मैं स्टोर रूम के बगल वाले कमरे में ही था. अब चाहें तो मेरा फोन चेक कर सकते हैं, सर. सर, मेरा यकीन कीज़े, सर, मैं वो स्टोर रूम के बगल वाले कमरे में ही था. सर वो लेकिन मैंने सर इस्टोर रूम में कुछ आवाज सुनी थी जैसे कोई कपड़े बदल रहा हो कपड़े बदल रहा हो? जी सट्टे वाज को फोन किया था सट्टे वाजी तुमसे तो बाद में निपटते हैं स्टोर रूम चेक करना होगा यहाँ पे करन ने किसी के कपड़े बदलने की आवाज सुनीती तालाशी ने पुरेट स्टोर रूम की सद्टोर राए सब आप्साु ा धटतेए रहा हाँ सर यह कपड़े का तुकड़ा मेला है कहा सब सर यहाँ पे ओ Standing तर भागते रूम काट के भटगया है सर ऐसा लगता है के कपड़े का तुकड़ा मीनाक्षी के कपड़े का है मतलब मेनाक्षी फ्टोर्रों में आई थी यहाँ एकाम कर यह उसकी इटरेस से मैच करके देखो देखो पूर्भी यह अपजी यह देखो मेनाक्षी की नाख के अंदर से मुझे ऐसा कुछ मिरा था जिसे मैंने तारिका को लैब में टेस्ट करने के लिए जा प्लास्टिक रखा जाए तो ऐसा होना संबब है अजी बात है अजी बात है विएर ने किसी इंसान के नाख के आसपास अगर काफी समय तक प्लास्टिक रखा जाए तो ऐसा होना संबब है अच्छा अच्छा प्लास्टिक रखा नाख को है सर अच्छा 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 मतलब यह इसी तरह के किसी दूसरे कपड़ का तुकड़ अच्छा इतरी कपड़ का तुकड़ वहां पे पहुंचा कैसे था कौन वहां पे पाप पूभी तरह देखो मिनाख्षे के कपड़ कोई लेवल गरा लगाए या यहाँ, सब्सक्राइब द्रेस है, यह हायर किया हुआ कपड़ा है अलो तेया आइए, आइए से आइए, आइए से आइए अगम चरेश, इसे आइए अगड़ा है इसे रेती द्रेस तुमारे दुकान? इसे अथ यह तुमारे दुकान का है अधेए सर इस पर इतना खोन कैसे लख और नड़की का खोन हुआ है, जिसने डेस पहना था च्या खोन? तुमारे पसदर ऐसे किने डेस है? दूरेस है, sir. वे दोनों ड्रेस कॉन ले गया, उनके नाम बताओ. यह यह दो लोग. तो दूसरा ड्रेस, इसके पास है. Sir, यह तो पता चल गया, मेनाक्षी जैसा ड्रेस हायर किया गया था. लेकिन यह समझ मेनी आ रहे है, कि यह सब हुआ कैसे? यह पता करना है, पुर्वी, कि यह खूनी खेल, खेला कैसे गया? यह जड़ बताओ. यह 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 पना है, कि यह दूसरा बहलतील लोगारा है. यह झाले का यह यह जब जड़ारा है. यह उसितली खाने कैसे पस्सूनिताव कि पस्सक्तून्स्थी जादाओ. प्लास्टिक केरेशे, प्लास्टिक हाईदा, किसी इंसान के नाथ के आसपास अगर काफी समय तर प्लास्टिक रखा जाए, तो ऐसा होना संभाव है, तो अज़ा होना संभाव है, मैं तो तुरंद निकल यादा घर से आप लोगों को फोन करनी की, इसके और मिनाक्षी को और मुझे कोछ चुना ही दिया, सर जब आँचल पानी ले ने गई तो मुझे इस दर्वाजे से कोई आवास हुनाए ती, लेकिन मैं सर इस्टोर रूम में कुछ आवास होनी थी, जैसे कोई कपड़े बदल रहा हूँ, सर, क्या आपको अभी भी लगता है कि खूने हम में स इसे कोई एक है, बिल्कुल, और वो अपने आपको बहुत शातिर समझ रहा है, यह केस कुछ उस तरीके का है, जैसे आप लोगोंने किताबों में पड़ा होगा, एक जगह, एक औरत का खून हो जाता है, बहुत सारे सस्पेक्ट, लेकिन हर सस्पेक्ट के पास पर्फेक्ट अलिबाई कि कौन कहां पर था, अब सबसे पहले हम लोग मिनाक्षी के पती रोहित से शुरू करते हैं, क्या करें, सबसे पहले पती पर ही शब जाता है, लेकिन इस केस में जब गोली चली, तब रोहित आचल और मानों के साथ बाहर था, इसलिए आप तो, रोहित, मानों और आचल जब दर्वाजा तोड के कमरे में गए, तो लिनाक्षी जिन्दा थी और तर से तड़ रही थी, सब तब तो शायद खुनी ये करन है, हो सकते हैं से सब को जूट बोला हो, और वो बुकी वाली काहनी इसने अभी अभी बनाई हो, आँ, करन, करन, त तुमने तो जूट बोला था ना कि पेट में दर्थ था, और फिर जब पकड़े गए तो तुमने बोला कि मैं बुकी से बात कर रहा था, हैं? सचिन, पता किया वो बुकी वाली कहानी के बारे में? आँ सर मैंने इसके बुकी से बात की, और इसके कॉल रिकॉर्ड भी चेक् आपके पास तो बड़ा मजबूत गवाय है, खुद, मिनाक्षी के पती रोहित, जब गोली चली तो आप साथ में थे, और अनिल आप और दीपती आप भी साथ में थे, तो ये चारो तो बच गया है, सर आप कहीं अभी भी मुझ पर शक्तों नहीं कर रहा हैं ना, ने, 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 पंकज और पूर्वी ने चेक किया था ना, आप तो इस केस से बरी हो चुगी, सर, मैं तो बेगुना हूँ ना, सर, आप, शोर गुल सुनकर आप यहां इस कमरे में आये थे, ना, लेकिन आपके पास ऐसा कोई गवार नहीं है, जो ये बता सके, कि गोली चलन के वक्त, आप कहा थे, तो हो सकता है कि मेनाच्ची का कुन करने के बाद आप यहां पर आप यहां के हो, नहीं सर, मैं, मैं सच कह रहा हूँ सर, और सुने ने, तुम तो, जी सर, मैं तो राशन लेने मार्केट गई भी थी, हाँ, बाहर थी, जी, हाँ, आमने पता किया आप के दुकान वाले से, उसने बताया कि शोर शुरू होने के तीन घंटे पहले आप राशन लेके यहां पे आ गए थी, वहां से पैदल आया जाया तो 20 मिनट लगते हैं, बाकी समय आप कहा थी, सर, सर, वो, मैं, असल मैं अपनी बॉइफ्रेंट से मिल ले गई थी, सर, और मैं गन शॉट जो आप लोगों ने सुना था, उसके पैंतालिस मिनट पहले ही मिनाक्षी की मौथ हो चुकी थी, क्या, क्या के रहे, सर? अब वो, मैं एक जुए, सर, तोन मिलें नहीं, डितिया, सर, वो, मैं इस उलाँ, क्या, क्या, वो, मैं? कि मिनाक्षी तो तब जिन्दा थी? आचल, मानाओ और रोहिद जब कम्रे के अंदर गय थे मिनाक्षी! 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 तो वहाँ पे मिनाक्षी नहीं थे मिनाक्षी की जगा कोई और थी आचल तुम, तुम बात्रूम में गई, वहाँ पर पानी नहीं था बात्रूम के किसी भी नल में पानी नहीं आ रहा है इसलिए पानी लेने के लिए तुम कमरे से बाहर चलिए मेरे रूम में पानी है, मैं अभी लेकर आती हूँ और जब पानी लेकर तुम वापस आई तब वहाँ पे असली मिनाक्षी की लाश लिटा दी गई थी मिनाक्षी उठो यह लो पानी पीओ इसके पहले मिनाक्षी जैसी दिखने वाली मिनाक्षी के कपड़ों में सुनेना मेडम आप थी महाँ पे आप आप ने उसी दुकान से कपड़े हाई थे जहां से मिनाक्षी ने मंगवाय थे सेम तु सेम हूब हुआ हुआ थी नहीं, मैं मैं क्यों करूगे, सर्म मैं क्यों बारोगी सर्म मेनाक्षी तो पहले ही मर चुकी थी उसकी लाश को लास्टिक में लपेट कर बैट के अंदर छुपा दिया गया था और जब आप दोनों कमरे से बाहर गए तो सुनेना मैडम ने मिनाक्षी की लाश बेट से निकाल कर वहाँ पे लिटा दी और इसके पहले कि आप पानी लेकर वहाँ पर आती सुनेना मैडम को दूसरे दरवाजे से मिस्टर रोईत ने भगा दिया मिनाक्षी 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 क्या रोईंची सेचन आटने की कोशिश किये तो गोली चल जाएकी समझें नहीं सेर गोली बच चलाएकी प्लीज क्यों हमारा मिनाक्षी को तुम लोगों ने है सर मिनाक्षी मुझे तलाख देना चाहती थी अगर ऐसा हो जाता तो मैं बर्बाद हो जाता मैं सड़क पे आ जाता अच्छा और वो गन वहां से कैसे गाए भई और मुझ पे हमला किस ने किया वो मैंने वारा था सर आपको जब मैं मिनाक्षी के रोम से गन और प्लास्टिक लेकर निकल रही थी तो आचल पानी लेकर आ रही थी उसे तेखकर मैंने छुपने की कोशिश की और उसी वक्त मेरे हाथ से गन गिर गई लेकिन फिर मैंने सोचा कि मैं पहले कपड़े बदल कर आओगी नहीं तो मैं पखड़ी जा सकती हूँ पर जब तक मैं आपकी नजर गन पर प्ड़चिकी थी इसलिए मैंने आप पर हमला कर दिया ओ मतलब श्टोर रूम में तुम ही थी जिसकी आवाद करन ने सुनी थी जी सर वो मैं थी अगर मिल पास कोई और रास्ता नहीं था एक रास्ता है तुम लोग के पास जेल कर रास्ता वहां से भासी कर रास्ता तुम्हें कानून दिखाएगा कर दिखाएगा